एडी दफ्तर नहीं जाएंगे शर्ट पवार कहा बैंक घोटाले से लेना देना नहीं, जाच एजनसी ने भी कहा पूछ ताज की जुरत नहीं BSNL और MTNL को लेकर PMO में हुई एहम बैठख 4-5 दिन में हो सकता है भविश पर फैसला गुजराद में सूरत के बजार में ट्रांसजेंडरों की 9 एंट्री इलहाबाद हाई कोट ने कहा की धोनी प्रदूशन करने वालों की अब खैर नहीं, लगी गाउद 10 लाक रुपे का जुर्माना दिल्ली में सेंट्रल बैंक आफ इंडिया में लूट भाग रहे एक बदमाश को पुलिस ने पकड़ा दूसरे की तलाश जारी विधान सबच्चुनाओं से ठीक पहले 25 जार करोड रुपे के महाराश कॉपरेटिव बैंक घुटाले में एंसीपी प्रमुक शरत पवार के खलाफ केस तरश होने से महाराश की राजनीती गर्मा गई है शरत पवार आज बिना बुलाए फ्रवर्तर निदिशाले के सामने पेश होने वाले थे लेकिन मुंबाई पुलिस कमिशनर से विलने के बाद उन्होंने एडी जाने के अपने फैसले को रद कर दिया है इससे पहले एडी ने कहा कि अभी शरत पवार से पूछताच की जुरत नहीं है शरत पवार ने कहा कि मैं एडी दफ्तर नहीं जाओंगा मेरे वहाँ जाने से कानुन विवस्था बिगड सकती है उन्होंने कहा मेरा बैंक होटाले से कोई लेना देना नहीं है इससे पहले परवर्त निदिशाले ने शर्पवार को एमेल की जरिये कहा कि उनसे अभी पूछताज की जुरत नहीं है साबजनिक छेत की दुर संचार कमपनी भारस संचार निगम लिमिटेड और महानगर टेलिफोन निगम लिमिटेड के भविश का फैसला जल्द होने की उमेद है BSNL और MTNL को क्या रिवाई यानि पूर्ण जीवित किया जा सकता है या नहीं इस पर जल्द ही फैसला होने की उमेद है इस क्रम में गुरुआर देर रात तक प्रधान मंत्री कार्याले में हैं बैठक हुई बैठक में BSNL और MTNL को दोबारा पट्री पे लाने की संबन्द में विस्तरत चर्चा हुई सूत्रों के मुताबिक प्रधान मंत्री कार्याले की तरब से अगली 4-5 दिन का समय दिया गया है जिसमें सची ओकी कमेटी इस बात के निश्कर्स पर पहुँचेगी कि क्या BSNL और MTNL को कौन जीवित क्या दे सकता है या नहीं ट्रांसजेंडर समुदाय के सदस्त्यों को गुजरात के सूरत के बजार से गुरुआर को प्रतिवन्दित कर दिया गया है बजार के बैपारियों ने प्रतिवन्द तब लगाया जब एक वेक्त को ट्रांसजेंडरों दौरा कठित तौर पर पीट-पीट कर माल डाला गया सूरत के जपान मार्केट के प्रसीडेंट एल शर्मा ने प्रतिवन्द लगाने को लेकर गा कि ट्रांसजेंडर समुदाय के लोग इस थाने लोगों को परिशान करते हैं अगर उन पर ये प्रतिवन्द नहीं लगाया जाता है तो वे नहीं सुधरेंगे बजार में ट्रांसजेंडर समधाय के प्रवेश करने प्रप्रतिबंध लगाने के लिए एक नोटीस भी चिपकाये गया है वहीं इस प्रतिबंध का ट्रांसजेंडर समधाय के लोगों ने विरोध किया है वो कह रहे हैं कि कुछ की गलती की सजा सबको नहें मिलने चाहिए ट्रांसजेंडर समधाय के पायल कुवर ने कहा हमें इस प्रतिबंध से वेथित हैं इन बजारों से हमें जो पैसा मिलता है उससे जिन्दिगी चलती है यह अनुचित है इलहाबाद हाई कोड ने बारात के दोरान डीजे से होने वाले धोनी प्रदूशर पर सक्त आदेश दिया है हाई कोड के आदेश के मताबिद अब सडको पस्तों मेटर से अधिक दूरी तक बारात के लोग डीजे के साथ नहीं गोम पाएंगे अधिक दूरी तक बाराद निकालने पर धोनी प्रदूशर और ट्रैफिक जाम होने के सिती में भारी जुर्माना वसूला जाएगा धोनी प्रदूशर पर शिवार्टी का मैरिश हॉल तोरा याचका पर जश्टेस पीके एस बगहेल और जश्टेस पंकल भाटिया की पीठ ने आदेश दिया है मामली की अगली सुनवाई 6 नोवेंबर को होगी आपको बता दे कि पीठ ने ये कहा कि मैरिश हॉल में धोनी प्रदूशर की शिकायत पर 10 लाख रुपे तक का जुर्माना वसूला जाएगा कोट ने मने फैस ने वे कहा कि सुशील चैन्दर शिर्वास्तों केस में दियेगे निदेशो के तहट यादी किसी मैरिश हॉल में धोनी प्रदूशर निया इंत्रण कानून का पालन नहीं किया दाता तो पहले ही गल्ती पर 1 लाख तूसरी गल्ती पर 5 लाख और 3 लाख रुपे कर जुर्माना वसूला जाएगा तीन गल्ती के बाद जिलादिकारी मैरिश हॉल का लाइसेंस रद कर देंगे दिली के फर्ष बाजार थाना इलाखे के सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया को वीरवार दो पहर नकाब पोश बदमाशों ने अपना निशाना बनाया देशी कट्टा और चाकू लेकर हेलबट पहने दोनों बदमाश गपार कर इत साड़ी तीन बजे बैंक में दाखिल होते हैं और अतियार की नोख पर बैंक में मवजुद एक कस्टमर से करीब 9 लाख रुपे से भरा बैं लूट कर फरार हो जाते हैं बार में पुलिस और लोगों की मदद से बदमाश पकड़े गए लूट की रकम भी बरामत कर ली गए पुलिस के मताविवारदात को अंजाम दे कर दोनों बदमाश जब बाइक पर भाग रहे दे तबी बैंक कर्मियों ने शोर मचा दिया संग्री गलिया होने के चलते भीड ने बदमाशों का पीछा किया और बैंक से कुछ देर ही एक बदमाश को पकड़ लिया हाला कि दूसरा बदमाश भागने में काम्याब रहा पकड़े गए बदमाश से लूट की पूरी रकम भी बरामत कर ली गए है झाल